कैसे हैं आप सब लोग किचन विद नौरीन में मैं हूँ आपके साथ और आज जो रेसिपी में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेगी बनती है तो आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन शाशलिक स्टिक्स विद फ्राइड राइस तो बनाना स्टार्ट कर आपर बनान नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए अगर आपको मेरी रेसिपी लगे तो इसको लाइक जिरूर कीजिएगा तो चलें इसको बनाते हैं सब्से पहले मैं चिकन की अमगा व्हें को तो नहीं करूंगी मैं रहाना ना सिते अक्राइब हेलाए येह यह स्पाल्स umälतों ये महरते दूछ में है कर चाहिए बाली नहीं टी इस ही हम आधे सिये हुए नहींना प्लापयर जाल किन उसना पवैब चाहिए है यह लिसन समें तेड़ कोँ कोटर हैाएता है और मैंने लिया डाल भीन भी सिर्का दंट इलैं और यहां पर मैंने लिया है अधुक्त बेखेर के इस अधुआ हाइज मर्छ के लिए सब्सक्राइज फिए और यहां पर ने थोड़ी सी वेचटेबल्स लिए तो यह दोनों चीजेव की हैं फ्राइड रैस के लिए यहां पर बेल पर लेली है अगर आपके पास green वाली टो भी मर्च आप लें सकते आ मेरे पास थी नहीं तो मैंने यह जो ले लिया है और एक मैंने medium size की प्याज ले लिया एक टीमाटर है कहते है इसको भी हम हम अभी हम काते हैं सारी चीजों को नेकिए सबalted हम कह Hah को सबसे पहले हम करेंगे चिकन की मारीमेशन यो यह ले ली है और इसको मैं करूंगे मारिनेट सबसे पहले मैं के अंदर ढालूंगी सुया स्वास जाओ ये मेरे पास डार्क भाला स्वास है विनेगर और ये जो मैने आपके स्पाइस धिखाये था ये सारे ढाल दूंगी इसके अंदर और इसको मिक्स करके आदे घंडे के लिए मैं मैरिनेट करके रख दूँगे जब तक यह मैरिनेट होगा जब तक हम अपनी बाकी जीजों की तयारी कर लेंगे वेजिटेबल्स वगारा काट लेंगे यह बस हो गया अच्छे से इसको मैं ढखके रख दूँगी और अब हम करेंगे थोड़ी सी वेजिटेबल्स की कटिंग इसको साइट पर करते हैं और यहां पर मैंने यह वडिन स्क्यूवर्स ले लिए और इसको जो है मैंने पानी में इस तरीके से सोख करने के लिए रख दिया क्योंकि यह फिर थोड़ी सी जल्ला शुरी हो जादिया तो यह इस तरीके से नहीं चलेंगे तो यह हो गया है कि वेजेटेबिल्स में आदी जो है ये वाली ये बहुत बड़ी है मेरे पास तो आदी मैं यूज कर लूँगे और आदी जो है मैं इस्टिक्स के लिए यूज कर लूँगे माज़望 है मैं को लूँ कर लानी जीई ङप दोल आदी मैं गरसेश़ और ड्रह लाओेब ड़किन खरेगे हैं वाली बहुत कर लाओे जवे के लिस खरेबिल्स अजयसर मीत जाईर, च Christmas इसके सीट्स निकाल लूँगी मैं यह देखे मैंने वेज़ेबर्स को कट कर लिया है और यह जो की है मैंने यह फाइर राइस के लिए की है तो इसको मैं हटाती हूँ और अब हम इस्टिक्स के ओपर जो है अपने शाशलिक के चीज़े पॉर करेंगे और यह देखें यह मैंने शाशलिक स्टिक्स के लिए काट लिए वेज़ेबर्स इस तरीके से काटी है सारे चीज़े तो अब मैं एक एक स्टिक लोगी और आपको बताते हमें किस तरीके से लगाऊंगे सबसे पहले मैं इसके उपर लगाऊंगी प्याज इस तरीके से पीछे कर ती रहूंगी इसको टाइट टाइट हम करके लगाएंगे उसके बाद मैं लगाऊंगी इसके इंदर ट्यमेटो इस तरीके से इसको टाइट आपके लगाएंगे हम इसके बाद प्रसे प्याजे लगाऊंगे इसी तरीके से हम पूरी स्टिक्स पर लगा लेंगे और इसका मैं एक स्वाउस भी तयार करूंगे अभी वह जब मैं इसको पकाऊंगी तो वह इसके उपर लगाऊंगे अच्छी मोटी सी बनाएंगे छोटी चोटी भी बना सकते हैं अगर पाटी बगर अब बनाना हो तो अच्छी लगती है मोबी वजाए लह यह कि यह देखिए यह टयार हो गई है पुरी एक इसतरीके से और समय किलेत में रखने जोंगे process कितलय के समाने वाई यह कि बैभी कि यह नहीं जोगा है यह साले में वह चान स्वाइब यह उच्रादी बचनतार्वाइ मैं करेंगी तो भी आपके दिखाती हो और इसके उपल एक सास लगाँगी मैं तो वह आपको बनाना बताती हूं किस तरह मनाऊंगी तक्रीबन टूटेबल स्पून के बराबर मैंने केचप लेलिया है और इसके अंदर मैं थोड़ा सा डालूगी यह मैंने टू टेबल स्पून के बराबर लेलिया है कैचप और इसके अंदर मैं डालूगी वाचिस्टर शया सॉस तक्रीबन टीश्पून के बराबर डालूगी अगर यह आपके पास नहीं है तो आप सोया सॉस भी टाल सकते हैं और हाफ टीश्पून डालूगी सोया सॉस तो यह इसको उपर से लगाँग बिल्कुल थोड़ा सा इसके अंदर मैं गालिक डाल दूँगी इसको मैंने एक लॉफ के बराबर का वज जाल दिया है और यह जब हम बना रहे होंगे तो उस वाक में उपर से लगाँगी तो चलिए इसको मैंने पैन करम करने के लिए लग दिया है तो आप इसको हम डालते के अंदर मैंने तक्रीबान 2-3 टेबिल स्पून डाल दिया है और आप जो बने यह स्टिक्स पराई है यह रखोंगे इसके अंदर और बहुत ज्यादा हाई फ्लेम नहीं करेंगी किबिके चिकन हमारी कच्छी है तो हमारी गाईजी टेबल चिकन सब बहु जाएगी इसको म पलट पलट के पशाँगी और आपके भी रहूंगी इसको तक्रीबान 3 मिंट हो चुके है इसको अच्छी से कलर आ रहे है मुषब भी तो नहीं पलट के में पलट के लूट के में कर लोगे जाएगा इस तो तरीके Supra, लगाऊँगी ये इसको फोर टो मेंने बहुत जाएदा घ्राषा थोड़ा थोला साइक मैंट के माहिने के लिए बहुत बढ़त है तो इसको करेंगे बात दें जबिए अशी तरीके से पढ़ता है यह देखें अब इससे के उपपर मैं रिष्टास बनाया था जो लगाऊंगी इस तरीके से बहुत मज़गा लगता है इससे इसको पलट पलट के मैं एक दो मिल्ट और पसाऊंगी और यह रह दी है यह देखें यह बिल्कुल तयार हो गई है बस अब मैं इसको करूंगी डिश आउट और दूसी तरफ अब जो है हम बनाएंगे अपने जो हमने फ्राइट वाइस बनाने है तो चले उसको बनाना स्टार्ट करते हो इसका चूला मैं करती हूँ बन और यहां पर मैंने एक बॉक करते हैं इसके अंदर मैं डालूंगी तक्रिवन फोर टेबल स्पून के बराबर वाइल और हम जल्दी से बनाएंगे और राइस मैंने वाइल कर लिए थे नॉर्मली इस तरही किसे करते हैं तो बस आप जली से इसको तयार करती हो मैं यह देखें सबसे पहले मैं और जो है म कलर चेंग नहीं मैं और सारी चीजह कि जल्दी जल्दी एक साथ में यह पाड़ी तिया प्यार मैं नहीं करतो है गज़ा एक ताथ हिए और सारी जल्दी एक साथ और वींत हम यूदिधा capable शाधि करते हैं और कुछ पी नहीं है तर जर्दी दालने से तरह में कुछा कुछ आपके इसे ही स्थी स्टेश पे मैं इशनी से दाल में कया जिए हुए देखा सबसे पेले मना संदर लूँगी गाजर है और गाजर के साथ ही मैं डाल ढल दयूगी है बनडो भीcing आप इसकी कलर्स यू है वो खराब नहीं होने चाहिए आपी साथ में इसके डालेंगे आप इसके अंगर डाल पेफर लेने वाली जाग रही मैं नहीं डालूगी है अच्छ इए इसके अंदर बस चलाऊं दे इसके अंदर राख में चलावन काउं प्रया दा लेंगे अगर आपको यह पसंद नहीं है तो आप ही डालेगा और राइस जब मैंने बॉइल किये थे तो उसके अंदर मैंने जो है तो डाल दिया था तो बस मैं अभी इस रेजिटेविल के लिए डालूँगे थोड़ा सा कि अक स्ट्पून कि डालें शॵड़ा साथ अगर मैंने जादा नाएं ये बॉझा गए डालाएं और अब मैंने अ ज़्यक्क इंदर डालेंगी तो या सॉस मैं अगर मुझे जब रच लेड़ी तो मैं जब राइस दालेंगे इसके बाद को अवाँ आप देख लीजेगा कि आपको कितने बनाने तो इस आप से बना लीजेगा बदेखके अंदर मैंने डाल दिये हैं अगर आपके पाथ रात के बचे भी राइस पड़े हो तो अच्छे से बन जाते है फ्राइब भाई उसके लीजेए अब इसको मैं मिक्स करूंगी, यह देखें, सादी कीज़ अच्छे से मिक्स हो गई है और बहुत ही मज़ेदार से हमारे पाइपर तयार हो गए, खटपट, और इसके अंदर मैंने सिव बन ती स्पून जो है, सोया सॉस डाला है, और हाफ ती स्पून मैंने इसके अंदर ब्ल मैं आप लोगों को यह दिखाना भूल गई थी, मैंने डाली इसके अंदर यह ग्रीन वरी अनियन जो है, तो यह भी मैंने इसके अंदर डाल दी है, और इसको डिश आउट कर लिया है, और यह बहुत ही मज़े का बना है, तो आप लोगों ने मेरी इस recipe को ट्राइ करना है, इन्शालला आपको बहुत अच्छी लगेगी, और मुझे अपनी दौाओं में याद रखेगा, इन्शालला एक और सिंपल और मज़ेदार recipe के साथ मैं दोबारा हाजिर होंगी, जब तक के लिए, अला हाफेज